नमस्कार दोस्तों, मैं नितिन आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, यहां पर भारत ने जो है Pakistan पे चढ़ाई करना चालू कर दिया है, दबाव बनाना चालू कर दिया है। जी हां, अभी अभी जो है दो हाल में ऐसे भारत ने निर्णय लिए, आदेश दिए, निर्देश दिए, जिससे Pakistan की नींद उड़ गई है और पूरे जहां को, पूरी दुनिया को यह संदेश पहुंच गया है कि Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर POK भारत का अभिन्न हिस्सा है। Gilgit Baltistan और Muzaffarabad भारत के अभिन्न हिस्से हैं और भारत के क्षेत्र हैं। जी हाँ, यहाँ पर अभी जैसे ही Pakistan ने भारत के खिलाफ जो भी षड्यंत्र रचे और जो भी घुसपैठ हुई और भारत के जो भी जो है देश के सेना के जवान शहीद हुए, बदले में भारतीय सेना ने भी कार्रवाई की और कुछ लोगों को पकड़ा, तनवीर को पकड़ा और रियाज नायकू को जो है वो कहाँ पहुंचा दिया आप जानते ही हो। अब वो पता नहीं क्या कर रहा होगा ऊपर, या गया भी होगा या पता नहीं, वैसे तो वो ज़मीन के अंदर चला गया है। और हाँ, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि भारत ने अब जो है Pakistan को मुंहतोड़ जवाब देते हुए ये जताना शुरू कर दिया है कि POK भारत का हिस्सा है और POK को जल्दी ही जो है Pakistan खाली कर दे। जी हाँ, मकान मालिक भारत ने अपने किराएदार अर्थात Pakistan जो कि अवैध किराएदार है, अवैध घुसपैठिया या किराएदार वो जो अवैध तरीके से बिना किराया दिए रह रहा हो, उसे जो है लात मारने के निर्देश दिए हैं और कहा है खोली काली कर दो। जी हाँ, खोली काली करने के निर्देश दे दिए हैं और भारत के विदेश मंत्रालय ने ऐसा किया है। भारत के विदेश मंत्रालय ने ये Pakistan को नसीहत दी है कि खोली खाली कर दो। और यहाँ तक के जो भारत का मौसम विभाग है, भारतीय मौसम विभाग IMD ने अब जो है मौसम की भविष्यवाणी देना चालू कर दिया है Gilgit Baltistan और Muzaffarabad के लिए। इसका सीधा सीधा मतलब यह है कि Gilgit Baltistan Muzaffarabad जो कि POK के हिस्से हैं, POK के शहर हैं, वो भारत के हिस्से हैं, भारत के अभिन्न हिस्से हैं। ये तब हुआ जब पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट ने ये निर्देश दिए थे कि POK में जो है चुनाव करवाए जाएं। अब तक POK में चुनाव नहीं होते थे क्योंकि POK भारत के अभिन्न हिस्से हैं जिनको Pakistan ने कब्जा कर रखा है। ऐसी हालत में वहां पे चुनाव नाम की चीज हो ही नहीं सकती। लेकिन यहाँ पे पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट ने ये निर्देश दिए थे कि Muzaffarabad, Gilgit Baltistan में चुनाव कराए जाएं और ऐसे में भारत ने ये जता दिया है कि वहां पे Pakistan जो है अवैध कब्जा करके बैठा है तो खोली काली कर दे। और भारतीय मौसम विभाग ने भविष्यवाणियां करनी चालू कर दी हैं मौसम की। आप देख सकते हैं यहाँ पे मौसम की भविष्यवाणी की गई है Jammu Kashmir, Baltistan, Gilgit, Muzaffarabad की 6 मई, 7 मई, 8 मई, 9 मई और 10 मई की। जिसमें से मैं आपको बता दूं POK में रहने वाले लोगों को जो कि हिंदुस्तानी हैं, जो कि इंडियन है, हम उन्हें हिंदुस्तानी मानते हैं, उनको कि 9 तारीख को मौसम बिगड़ने के आसार हैं और 10 तारीख को भारी तरीके से बिगड़ने के आसार हैं। तो छतरी बांध लें, छाता खरीद लें और अपने जो है घर के टीन टप्पर ठीक कर लें, बांध लें, क्योंकि तेज हवाएं चल सकती हैं तो आपको नुकसान हो सकता है।
और इस तरीके से भारत ने ये जता दिया है Pakistan को कि सुन लो, POK खाली कर दो। धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम। ये जानकारी आपको कैसी लगी वो आप कमेंट बॉक्स में बताते हुए जाइएगा, कमेंट में अपनी राय दीजिएगा। अगर आप नए हैं तो इस चैनल Nitin Uploader को सब्सक्राइब करिएगा ताकि ऐसे ही मनोरंजक वीडियोस और ऑथेंटिक वीडियोस आप तक पहुंच सकें और आप ये जानकारी प्राप्त कर सकें और POK की भी मौसम की जानकारी आपको मिलती रहे। IMD हिंदुस्तानी मौसम विभाग की तरफ से धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।